तेवहारी मौसम में योगी सरकार अराजिक तत्तों पर नकेल कसेगी मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ ने दीवाली गोवर्धन पूजा भाई दूज और प्रमुक तेवहारों पर प्रदेश में सुरक्षा के कड़े इंतजाम करने के निर्देश दिये हैं मुख्यमंत्री ने कहा कि अराजक तत्तों पर नर्मी न दिखाई जाए मुख्यमंत्री ने खुराफातियों और अब्बा पहलाने वालों से सक्ती से निवटने के निर्देश दिये हैं सीएम योगी राजधानी लखनों में उच्चा दिकारियों की बैठक को संबोधित कर रहे थे सीएम योगी ने कहा शांती और सोहार्द के साथ सवी तेवहानों को संपन कराना सरकारी तंतर की जिम्मेदारी है बरेली पहुंचे समाजबादी पार्टी के नेता और पूरुसांसा धर्मेंदर यादव ने बेरोजगारी और महंगाई की मुद्दे पर भाजपा सरकार पर जम कर निशाना साथा है दर्मेंदर यादव ने कहा कि जनता महंगाई से तरस है राजी के डिप्टी सीम बिर्जेश पाठक पर हमला बोलते हुए और उन्हें कहा कि वे कहां से कहां पहुंच गए 24 में बीजेपी में रहेंगे या कहीं और चले जाएंगे उन्हें कहा कि लोकसवा चनाओ में जनता भाजपा को करारा जवाब देने जा रही है दर्मेंदर यादव ने बरेली के सरकेट हाउस में मेडिया से बात करते हुए एक कांग्रेस पर भी हमला बोला उन्होंने कहा कि मद्दे पर्देश की जंता इस बार सपा को बेहतर परिणाम देने जा रही है बरेली में आई-मसी मुखिया मौलाना तौकीर रजा खां फिलिस्तीन के समर्थन में 17 नौवंबर को ताकत दिखाएंगे मौलाना तौकीर ने शुकरवार के दिन बरेली के इसलामिय ग्राउंड में सामोहिक प्रारतना सभा बुलाने का एलान किया है मेडिया से बात करते हुए मौलाना ने इस बारे में जानकारी दी इस दोरान मौलाना इसराइल का समर्थन करने वालों पर जमकर बरसे मौलाना ने कहा कि देश की आजादी में जो लोग दिखाई नहीं दिये वही लोग आज इसराइल का समर्थन कर रहे हैं मौलाना ने दावा किया कि फिलस्तीन में इसराइल ने लेड़ लग से जादा मैलाओं और बच्चों का कतल कर दिया है बरेली में देर रात घर से ट्वालेट के लिए निकली यूपती पर मंचलो ने चापू हमला बोल दिया आरोफ है कि दुशकर्म के प्रयास का बिरोध करने पर मंचलो ने बारदात को अंजाम दिया है नवावगन चेतर के एक गाउं में आधिरात को यूपती घर से बाहर निकली थी इसी दोरान चोधों ने यूपती को पकड़ने का प्रयास किया बिरोध करने पर हमला बोल दिया यूपती को गंबीर हालत में अस्पताल में बरती कराया गया है पुलिस ने मुकदमा धर्च करके हमला बरू की तलाश शुरू कर दी है बरेली में घर की छट से गिरकर आठ मा की गर्बती महिला की मौत हो गई हाथ से से घर में कोरा मच गया बोजी पुरा थाना चेतर की धोरा टांडा निवासी किरन शाम के समय घर की शट पर गई थी संतुलन विगणने से किरन शट से नीचे सड़क पर आगिरी परिजन महिला को नीजी डाक्टर की यहां लेकर पहुंचे जहां से हालाग बिगणने के बाद देर रात उसे जिलासपताल में भरती कराया गया उपचार के दोरान महिला की मौत से घर में मातम चाया हुआ है बरेली में प्रेम बिवाह करने के बाद कचैरी आई लड़की को परिवार वालों ने पकड़ लिया आफरा तफरी के बीच काफी देर तक का चैरी परिसर में हाई बोल्टेज ड्रामा चलता रहा लड़की कोर्ट में शादी के बयान दर्च कराने जा रही थी इसी दोरान लड़की के घर वालों ने उसे देख लिया परिवार वालों ने लड़की को पकड़ा तो खी इस्तान शुरू हो गई शोर शरावे की बीच मौके पर पहुँची पुलिश ने किसी तरह घर वालों से लड़की को छुड़वाया बरेली में पैट्रोल पंप जा रहे बाइक सवार युवक को ट्रेक्टर ने टकर मार दी भीशन हाथ से में युवक की मौके पर ही मौत हो गई देवरनिया थाना चेतर के मंगरी गाओ निवासी विवेक देर राक घर से पैट्रोल पंप जाने के लिए बाइक से निकला था रास्ते में बेकाबू ट्रेक्टर ने उसकी बाइक में टकर मार दी मौके पर मौची पुलिस ने युवक के परिजनों को हाथ से की सूचना दी तो कोहरा मच गया पुलिस टकर मारने वाले की तलाश में जूटी है बरेली में सडक हाथ से का शिकार हुए बुजुर्ग की अस्पताल में इलाज के दोरान मौत हो गई फतेगंज पस्चमी के टिशुवा गाउन लिवासी आनंद प्रकाश की बाईक को हाईवे पर बेकाबू कार ने टकर मार दी थी मौके पर पहुँची पुलिस ने उन्हें अस्पताल में भरती कराया था सूचना पर पहुँचे परिजनों ने अग्यात बाहन चालक के खिलाब पुलिस को तहरीर दे कर कारवाई की मांग की है परिजनों ने बताया कि देर रात उबचार के दोरान आनंद प्रकाश की अस्पताल में मौत हो गई है बरेली में खाना वदोश परिवार की 13 वर्शी लड़की के साथ दरिंदगी का मामला सामने आया है इजट नगर थाना चेत्र में जोपली डालकर रह रहे खाना वदोश परिवार की किशोरी को शोहोदे कई महीनों से हवास का शिकार बना रहे थे किशोरी के 6 मा की गर्वती होने पर परिजनों को इस बारे में पता चला सोम बार को हिंदू संगठन की पतादिकारियों के साथ ठाने पहुंची पीडित किशोरी की माने चार आग्यात आरोपियों की खिलाफ रिपोर्ट दर्श कराई है इन में से एक आरोपी मुक बदिर है पुलिस ने आरोपी को गरफतार भी कर लिया है बरेली में मन पसंद सिग्रेट ना देने पर बदमाशों ने दुकानदार पर चाकू से हमला बोल दिया दुकानदार को बचाने आई पतनी भी चाकू लगने से घायल हो गई इट पजाया चौराहा निवासी दीपक ने बताया कि दो दिन पहले मोहले के दो लड़के दुकान पर आए और सिग्रेट मांगने लगे जो सिग्रेट मांगी जा रही थी वह दुकान पर नहीं थी इसलिए उन्होंने मना कर दिया इस पर दोनों यूखों ने दुकानदार पर चाको से हमला बोल दिया शिकायत मिलने के बाद पुलिस हमला वरों की तलाश में जुटी है ये थे News Today Network के आज के समाचार ऐसे ही authentic और research oriented content के लिए लगातार News Today Network के news bulletin को follow कीजिए